सो फाइनली दोस्तों आप लोग देखोगे vodafone idea ने अपने क्वार्टर फोर के नंबर डिस्क्लोज कर दिए हैं। तो कैसे रहे हैं क्वार्टर फोर के नंबर और इसका इम्पैक्ट हमें कैसा देखने को मिलेगा कल के दिन स्टॉक के ऊपर, तो चलिए जानते हैं डिटेल में। हाल ही में कंपनी ने फंड रेज किया जो कि काफ़ी अच्छी बात थी भाई, उसके बाद ये बहुत ज़्यादा चर्चा में रहा है। तो चलिए इसके रिजल्ट्स देख लेते हैं। कंसोलिडेटेड स्टेटमेंट देखेंगे, ऑल फिगर इन रुपीज़ लाख में दे रख, मिलियंस में दे रखा है, करोड़ में कन्वर्ट करेंगे, ठीक है। यहाँ पर क्वार्टर एंडेड और ये आपको ट्वेल्व मंथ एंडेड रिजल्ट्स देखने को मिलेंगे। अगर बात की जाए टोटल इनकम की या टोटल रिवेन्यू, तो अब की बार जो टोटल इनकम हमें देखने को मिल रहा है भाई वो है लगभग एक लाख छः हज़ार तीन सौ तिरानवे मिलियन। अगर करोड़ में कन्वर्ट करें तो बनता भी लगभग दस हज़ार छः सौ उनतालीस करोड़ का, यानी कि प्रीवियस क्वार्टर में क्या था लगभग दस हज़ार छः सौ अट्ठानवे करोड़। तो प्रीवियस क्वार्टर के मुकाबले अब की बार इनकम में हमें गिरावट देखने को मिल रही है। और वहीं प्रीवियस ईयर के सेम क्वार्टर से कंपेयर करोगे दस हज़ार छः सौ पच्चीस करोड़, तो वहाँ से आप लोग देखोगे इनकम में जंप है, ईयर टू ईयर इनकम में जंप है, क्वार्टर टू क्वार्टर इनकम टूटी है। ट्वेल्व मंथ एंडेड की अगर बात की जाए तो यहाँ पर देखोगे लगभग बयालीस हज़ार चार सौ अट्ठासी करोड़ इनकम थी और जो अब की बार होते हुए नजर आई है वो है बयालीस हज़ार सात सौ चौंसठ करोड़, यानी कि ट्वेल्व मंथ एंडेड में भी इनकम टूटी है। इसके बाद देखोगे भी टोटल एक्सपेंस यानी जो खर्चे किए हैं, खर्चे आप लोग देख सकते हो भी अठारह हज़ार तीन सौ दो करोड़ के, प्रीवियस में थे अठारह हज़ार चार सौ उनतालीस करोड़ और प्रीवियस ईयर के सेम क्वार्टर में थे भी लगभग सत्रह हज़ार छब्बीस करोड़ के। ईयर टू ईयर और क्वार्टर टू क्वार्टर आप लोग कंपेयर करोगे तो क्वार्टर टू क्वार्टर एक्सपेंस कम है, लेकिन ईयर ऑन ईयर बेसिस पर एक्सपेंस बढ़े हैं। और अब की बार रिवेन्यू फिर एक्सपेंस से कम है, मतलब कि कंपनी ने फिर से लॉस बनाया है, लेकिन कितना है चलिए देखते भी नेट प्रॉफिट या लॉस आफ्टर टैक्स अगर बात करें तो अब की बार जो लॉस कंपनी ने दिखाया है यहाँ पर वह सात हज़ार छः सौ चौहत्तर करोड़ का, जबकि प्रीवियस क्वार्टर में क्या था अभी छः हज़ार नौ सौ पिचासी करोड़ और प्रीवियस ईयर के सेम क्वार्टर से कंपेयर करो तो छः हज़ार चार सौ अठारह करोड़ के लॉस थे। ईयर टू ईयर और क्वार्टर टू क्वार्टर कंपनी के लॉस हमें इंक्रीज होते हुए नजर आए हैं। वहीं अगर बात की जाए ट्वेल्व मंथ एंडेड की तो ट्वेल्व मंथ एंडेड में भी उनतीस हज़ार तीन सौ एक करोड़ से जो लॉस है वो उछल कर पहुंच गए अभी इकतीस हज़ार दो सौ अड़तीस करोड़ पर। उसके बाद आप लोग देखोगे भी अर्निंग पर शेयर एक रुपये सत्तावन पैसे माइनस में है, जबकि प्रीवियस में एक चवालीस था और प्रीवियस ईयर के सेम क्वार्टर से कंपेयर करो तो वहाँ पर एक रुपये तिरपन पैसे। तो आप लोग देखोगे भी एक्सपेक्ट क्या किया गया था, एक रुपये पचास पैसे माइनस में एक्सपेक्ट किया गया था रिवेन्यू, सॉरी इसका ईपीएस आया कितना है एक रुपये सत्तावन पैसे माइनस में, यानी कि जो एक्सपेक्ट किया गया था उससे कम है, ठीक है। यानी कि जो एक्सपेक्टेशन यहाँ पर की गई थी बाजार की तरफ से उससे कम रिवेन्यू ईपीएस हुआ है। रिवेन्यू की अगर बात की जाए रिवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशंस, तो वो हमें देखने में दस हज़ार छः सौ छः करोड़ का एक्सपेक्ट किया गया था भाई दस हज़ार सात सौ तीस करोड़ का, यानी कि अर्निंग पर शेयर और ईपीएस दोनों ही मामले में जो इसके क्या बोलते हैं अभी मामलों में इसका जो एक्सपेक्टेड रिजल्ट्स है उसके मामले में ये मिस हुआ है और इसका जो नेगेटिव असर है वो हमें स्टॉक के ऊपर बिल्कुल देखने को मिलेगा। तो कल के दिन स्टॉक के ऊपर नेगेटिव असर आते हुए नजर आ सकता है। और बाकी भी अगर आप लोग एक निवेशक हो तो इस नोट्स को, वीडियो को पॉज करके आई थिंक आपको डिटेल में जरूर पढ़ना चाहिए, ठीक है। तो इसके अलावा और कुछ पूछना कमेंट में पूछ सकते हो भी। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलना। और यहाँ पर आप लोग टोटल एसेट्स वगैरह आपको देखने को मिल जाएगी। और अब बात कर लेते हैं भी कंपनी के ऊपर डेट वगैरह, क्या कंपनी ने कुछ कम किया है या फिर नहीं। तो यहाँ पर आप लोग देखोगे भी लॉन्ग टर्म बोरोइंग जो है वो हमें प्रीवियस के मुकाबले यहाँ पर जीरो होते हुए नजर आई है, जो कि बिल्कुल पॉजिटिव है भाई, ठीक है। और शॉर्ट टर्म में अगर बात की जाए शॉर्ट टर्म बोरोइंग, तो शॉर्ट टर्म बोरोइंग में हमें जो ना अभी प्रीवियस के मुकाबले में यहाँ पर भी गिरावट देखने को मिली है, जो कि बिल्कुल पॉजिटिव है। तो कंपनी ने अपना जो डेट है वो प्रीवियस के मुकाबले कम की है, ये अच्छी बात है भाई। इसके अलावा और कुछ पूछना कमेंट में पूछ सकते हैं। Thank you for watching the video.